दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं WhatsApp की एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा ना जो पूरे यूट्यूब में किसी को नहीं पता, ना ही यूट्यूब में किसी ने बताया होगा। ये 99% लोग इस ट्रिक को नहीं जानते हैं। ये ट्रिक जो है WhatsApp खुद अलाउ नहीं करता है, लेकिन इस ट्रिक को मैं आपको बताऊंगा एक अलग तरीका से जो आपको काफ़ी पसंद आएगा। दोस्तों, यदि आपके पास कोई गर्लफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड है, अगर ये ट्रिक आप इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर कैस किसी के लिए भी ये ट्रिक है, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। तो ये ट्रिक को अगर आप जान लोगे ना तो होश उड़ जाएगा। चलिए मैं थोड़ा सा आपको बता दूं ट्रिक है क्या, उसके बाद मैं आपको यहाँ पे प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा, प्रैक्टिकल दिखाऊंगा, क्योंकि मेरे फ़ोन में दो WhatsApp चल रहे हैं, एक WhatsApp ये है और एक WhatsApp ये है। इसी पे मैं आपको प्रैक्टिकल दिखाने वाला हूँ। चलिए अब मैं बताता हूँ ट्रिक है क्या। दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में इंटरनेट या वाईफाई ऑन है, अगर आपको कोई भी व्यक्ति आपको WhatsApp में मैसेज करता है तो उसको डबल टिक हो जाता है, डबल टिक ब्लैक। इससे उसको ये पता चल जाता है कि आपके फ़ोन में इंटरनेट और डाटा ऑन है और आप उसके मैसेज को नहीं पढ़े हैं। लेकिन जैसे ही उसके मैसेज को पढ़ते हैं ब्लू टिक हो जाता है डबल। तो मैं आपसे ये कहूँ, मेरा ट्रिक ये है कि अगर आपके फ़ोन में इंटरनेट वाईफाई ऑन रहे और कोई भी व्यक्ति आपके WhatsApp पे मैसेज करे फिर भी उसको सिंगल टिक दिखे और उसको ये लगे कि आपके फ़ोन में इंटरनेट और डाटा बंद है, जबकि आपके फ़ोन में इंटरनेट और डाटा ऑन रहेगा, तो कैसा लगेगा। इस तरीके से आप किसी को भी चकमा दे सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम प्रैक्टिकली करके दिखाते हैं। उसके लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन में एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस टाइटल पर क्लिक करके यहाँ पे app link मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी। अब दोस्तों मैं आपको करने वाला क्या हूँ, अब मैं अपने दूसरे WhatsApp से, ठीक है, अब मैं यहाँ पे इस WhatsApp पे मैसेज करूंगा दूसरे WhatsApp से, ठीक है। यहाँ पर चलिए मैं आपको दिखाता हूँ पहले। यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे मैसेज करना शुरू कर दिया, ठीक है। तो यहाँ देखिए उस WhatsApp से मैसेज यहाँ पर ऊपर आने लगे और यहाँ पर डबल टिक होने लगे, और यहाँ पर क्योंकि नेट ऑन है, यानी कि हमने दूसरे व्यक्ति को, यानी कि दूसरे WhatsApp पे हमने मैसेज किया तो ये डबल टिक होने लगा, यानी कि हमें ये पता चल गया कि इंटरनेट ऑन है और ऊपर ऑन भी है। लेकिन अब मैं ये करने जा रहा हूँ कि मैसेज भी करूंगा, सिंगल टिक भी होगा, ऑन भी रहेगा। अब चलिए यही सेम प्रोसेस करूंगा। अब मैं चलता हूं उस एप्लीकेशन में, जो एप्लीकेशन मैंने आपको बताया कि डाउनलोड करना है और अलाउ कर देना है, इसको ऑन कर देना, परमिशन वगैरह सब कुछ दे देना। अब यहाँ पे करना क्या है, मैं WhatsApp और डाटा को इस एप्लीकेशन में जाकर बंद कर दिया, ठीक है। अब बंद करने के बाद सेम मैं प्रक्रिया करने जा रहा हूँ। अब नेट देखिए सब कुछ ऑन है ऊपर। अब यहाँ पर मैं मैसेज डालूंगा, मैसेज देख सकते हैं सब टिंग सिंगल टिक, सब ऊपर से कोई मैसेज भी नहीं आ रहा, सब सिंगल टिक, सब सिंगल टिक। अब उसको सामने वाले को ये पता लगेगा कि अपने मोबाइल में उसने इंटरनेट और डाटा बंद किया, जबकि ऊपर आप देख सकते हैं चालू है। अब मैं वही प्रक्रिया, अब वहाँ से मैं इसको चालू कर देता हूँ, वही सिंगल टिक सब डबल में बदल जाएंगे। देखिए सब डबल में बदल गए और सब मैसेज आना शुरू हो जाएगा ऊपर से। देखिए सब डबल में बदल गए, जितने मैंने मैसेज भेजे थे सब डबल में, सब डबल में बदल गए। अब यहाँ पे कोई मैसेज डालूंगा तो ये डबल हो जाएगा, ऊपर से आने भी लगेंगे मैसेज। देखिए तो इस तरीके से इस ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। ये एप्लीकेशन आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर यहाँ से डाउनलोड करें। अगर वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।